share market के अंदर भी मैं यहाँ पर अपने पैसे को एक छोटी सी पूंजी भी अगर हमारे पास है, ठीक है, मान लीजिए किसी के पास महीने में 100 रुपये बचता है, किसी के पास महीने में 1000 रुपये बचता है, किसी के पास 10,000 बचता है, किसी के पास 20,000 बचता है, किसी के पास कुछ भी बचता है। क्लियर? आप share market के अंदर जानते हैं कि आज के जो ट्रेंड चल रहा है वो share market का ट्रेंड चल रहा है। तो आप अगर आपको कुछ नहीं पता इस मार्केट के अंदर कि आप यहाँ पर कॉल पुट किस तरह से आप बाई करते हैं, ठीक है, कॉल पुट आप किस तरह से बाई करते हैं, कॉल पुट आपको नहीं समझ में आ रहा है, आप वहाँ पर कंटिन्यू आप नुकसान कर रहे हैं। मेरी बात आप समझिएगा प्लीज़। आप कंटिन्यू आप कॉल पुट में नुकसान करते जा रहे हैं, आपको फिर भी नहीं समझ में आ रहा है कि मुझे करना तो करना क्या चाहिए, क्योंकि आप share market से जुड़े रहना चाहते हैं, बट अब ये कॉल पुट का जो सिस्टम है, मतलब जो ऑप्शन ट्रेडिंग का सिस्टम है, वो आपको समझ में नहीं आ रहा है। मेरी बात आप समझ रहे हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग का सिस्टम आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रहा है और आप कंटिन्यू लॉस में लॉस करते जा रहे हैं। उस लॉस का रिकवरी आपको करना है और वो लॉस की रिकवरी करने के चक्कर में आप जो है तो और इस मार्केट में लॉस करते हैं, घुसते जाते हैं, घुसते जाते हैं, घुसते जाते हैं। अंततः होता क्या है, आपके पास लॉस होता है, आपके साथ लॉस होता है, आपके साथ छल कपट किया जाता है। पता नहीं कितने लोग आपको कई तरह के आपको मतलब दिखावटी करते हैं कि आप इतना पैसा दो तो मैं आपका लॉस रिकवरी करवा दूंगा, इतना दो तो आपका लॉस रिकवरी करवा दूंगा, ये करवा दूंगा, मतलब तरह तरह के आपको प्रलोभन दिए जाते हैं। अंत में कुछ नहीं होता है। और चूंकि हमारी एक साइकोलॉजी ऐसी है, हम एक इंसान ऐसे हैं कि हमको लगता है ये हमारा पैसा था, हमें इस पैसे से प्यार है और ये हमारा पैसा किसी तरह से कुछ ना कुछ करके यहाँ पर रिकवरी हो जाए। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप मेरे को पहले लगता था कि ठीक है मैं यहाँ पर पैसा ज़्यादा कमाऊंगा, लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, मेरा 500 रुपये पर डे भी अगर यहाँ पर मिल जाता है तो मैं यहाँ पर खुश हूँ। और मैं ये चाहता हूँ कि अब मेरे इस मतलब कैपिटल जो भी हमने गवाया था वो रिकवरी यहाँ पर होना चाहिए। अंततः होता क्या, आपको पैसा रिकवरी नहीं होता। इस सिस्टम से बचने के लिए ध्यान में रखिए कि ये जो आपका सिस्टम था ऑप्शन ट्रेडिंग वाला, इस सिस्टम से बचने के लिए मैं आप सबके लिए एक ऐसा सिस्टम लेकर के आया हूं, आप यकीन नहीं करेंगे। अगर आज से भी आपने चालू कर दिया, आज से आपने चालू कर दिया, मैं उनको बोलता हूं जो एक मजदूर किसान है, जो दिन भर अपनी मेहनत करता है, खेती में करता है, या जो स्टूडेंट हैं, आप यूं कहिए कि आपके जो गार्जियंस, आपके मदर फादर आपको पैसा देते हैं कि ठीक है तुम अपनी फीस भरो, तुम अपना ट्यूशन करो, तुम अपने रूम रेंट करो, जो भी आप करते हैं, आप उसमें से कुछ पैसा, मुझे पता है आप लोग बचा करके इस मार्केट के अंदर आते हैं। आप ये सोचते हैं कि यार मैं कुछ टाइम पास यहाँ पर कर लूँ और मुझे कुछ इस टाइम पास के साथ साथ मुझे कुछ ना कुछ इनकम हो जाए, बेटर है, अच्छी चीज़ है, आपको सोचना चाहिए। देखिए आज की दुनिया में सोचने का सबको अधिकार है, लेकिन आप खुद सोचिए कि जब तक आप इस मार्केट के अंदर कोई चीज़ जानते नहीं हैं तो आपको डायरेक्ट इस कॉल पुट के अंदर नहीं घुसना चाहिए, नहीं घुसना चाहिए। तो फिर इसका ऑप्शन क्या है भाई? चूंकि हमने यहाँ पर आपको पहले बता दिया कि भाई मुझे share market अच्छा लग रहा है, share market का मतलब अगर पैसा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया जाए या पैसा लगाया जाए तो बहुत अच्छा रिटर्न मिलता है, ये सब जानते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर हमको करना कैसे चाहिए? मेरा कहने का मतलब ये है कि एक छोटा ट्रेडर जिसके पास यहाँ पर जो मान लीजिए 1000 रुपये भी है ना, 1000 रुपये भी है, अगर उसको डायरेक्ट share market के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है तो कैसे करेगा, मैं उस बात को आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। और ये 1000 रुपये भी अगर आप यहाँ पर थोड़ा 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 अपना जमा पूंजी धन संचय अगर आप यहाँ पर इकट्ठा करते हैं, आप यकीन करिए आपका ये जो 1000 रुपये है बहुत बड़ा अमाउंट आपका हो जाएगा कुछ दिनों बाद।
और चूंकि इस इंडिया की सिस्टम ऐसा है कि हम लोग पैसा किस लिए इकट्ठा करते हैं, सबसे पहला यहाँ पर आता है एजुकेशन के बारे में, ठीक है। सबसे पहला सिस्टम आता है एजुकेशन के बारे में। सेकंड सिस्टम आता है हमारे मान लो बेटा है, बेटी है या कुछ भी है, उसके लिए आता है कि हम वहाँ पर उसके क्या करेंगे, उसके शादी के बारे में, ठीक है। लास्ट में आता है हमारा क्या कि हमारा फाइनेंशियल सिस्टम मजबूत हो, हम घर बनाएंगे, हम अपनी जो भी हमारा एक को लगता है कि रोटी कपड़ा और मकान, इस तरह से जो चीज़ें हम सुविधाएं लेना चाहते हैं उसके लिए भी हम यहाँ पर पैसा जमा करते हैं, ठीक है। बट समस्या ये है कि हम पैसा जमा तो करते हैं, यहाँ पर हमने जमा पूंजी तो अपनी करके रखा हुआ था, लेकिन जितनी भी जमा पूंजी हमने करके रखा था वो हमने कहाँ दे दिया, इस ऑप्शन ट्रेडिंग के चक्कर में हमने दे करके अपनी पूरी की पूरी जमा पूंजी हमने यहाँ पर बर्बाद कर दिया। ये जमा पूंजी अभी भी आपके पास टाइम है। मैं बोलता हूँ उन एक स्टूडेंट को जिनकी एज मान लीजिए 18 साल हो गए, जिनकी एज यहाँ पर 30 साल हो गई, जिनकी एज यहाँ पर 25 साल हो गई, सबके लिए अपॉर्चुनिटी इस मार्केट के अंदर। ऐसा कोई भी इंसान नहीं है इस मार्केट के अंदर जिसके पास यहाँ पर कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है कि नहीं आप इस मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते। बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन उसका तरीका क्या है, आपको तरीका नहीं बताया जा रहा है यहाँ पर। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या किया जा रहा है, आपको इस मार्केट के अंदर ऑप्शन ट्रेडिंग में घुसेड़ा जाता है। मेरी बात आप समझिएगा प्लीज़, हो सकता है थोड़ा सा वीडियो लंबी हो लेकिन आप बने रहिएगा, आपको बहुत अच्छी यहाँ पर नॉलेज की चीज़ें मिलती हैं। चूँकि आप हमारी प्रीवियस अगर आप वीडियो देखते हैं तो आपको सब कुछ पता होगा कि मेरा समझाने का तरीका क्या है, मेरा बताने का तरीका क्या है, मैं किस तरह से आपको यहाँ पर मोटिवेट कर पाता हूँ, वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। तो कैसे आप करेंगे काम इस मार्केट के अंदर, share market के अंदर? बिल्कुल हाँ, share market के अंदर ही आप काम करेंगे, लेकिन उस काम के, उस सिस्टम के आप खुद के मालिक होंगे। समझिएगा, आप खुद के मालिक होंगे। यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, आप खुद के मालिक होंगे। मेरी बात आप समझिएगा, आप खुद के मालिक होंगे, ठीक है। कैसे? आपको यहाँ पर यह डर नहीं रहेगा कि नहीं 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 नहीं, यहाँ पर ऑप्शन ट्रेडिंग मैं कर रहा हूँ, यहाँ पर मेरा टाइम डीके हो रहा है, यहाँ पर मेरा ऑप्शन जो है तो घट रहा है, यहाँ पर प्राइस मेरी घट रही है, यहाँ पर सिस्टम मेरा ऐसा हो रहा है। डर बन आपके दिल में ना, जब आप ऑप्शन एक बाई करते हो ना, आपके यहाँ पर डर, मतलब दिल में डर बना रहता है। उस डर को खत्म करने के लिए आज मैं आपके सामने ये सिस्टम लाया। कैसे करेंगे? अब आप लोग बोले सर जल्दी बताओ ना, जल्दी बताओ ना, लेकिन देखो कुछ पाने से पहले कुछ यहाँ पर समझ तो लो कि वो सिस्टम क्या है, क्यों हम ऑप्शन ट्रेडिंग को छोड़ना चाह रहे हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखो, आपने सुना होगा निफ्टी के बारे में, ठीक है। आप निफ्टी के बारे में यहाँ पर कॉल पुट आप काम करते हैं, निफ्टी करते हैं ना आप कॉल पुट काम। भाई निफ्टी में आप यहाँ पर कॉल भी खरीदते हैं और पुट भी यहाँ पर खरीदते हैं, आप फ्यूचर भी खरीदते हैं, सब कुछ खरीदते हैं। कभी आपने क्या सोचा कि निफ्टी को मैं डायरेक्ट कैसे खरीदूं? बताइए, क्या कभी आपने ये सोचा है कि मैं डायरेक्ट ही निफ्टी को क्यों ना खरीद लूं? क्योंकि आप जानते हैं कि निफ्टी जो है, निफ्टी एक एनएससी है, एनएससी के अंदर ये काम करता है, मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर काम करता है निफ्टी। और निफ्टी में क्या है, निफ्टी क्या करता है बताएं आपको? निफ्टी के अंदर टॉप मोस्ट 50 कंपनियां इसके अंदर काम करती है। समझिएगा, निफ्टी के अंदर 50 कंपनी काम करती है। मैं आपको यहां पर मान लीजिए आपकी एक निफ्टी है, और निफ्टी किसमें है, आपकी निफ्टी किसमें लिस्टेड होती है? एनएससी में, ठीक है। आप जानते हैं दो यहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज होते हैं, एक एनएससी होती है और आपकी एक बीएससी होती है। तो एनएससी है मान लीजिए यह, ठीक है, तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, एनएससी का नाम है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आपकी निफ्टी जो है तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर काम करती है।
ठीक है। और जो आपका सेंसेक्स है वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर काम करता है। सेंसेक्स में पार्टिकुलर 30 कंपनियां होती है वैसे तो, बाकी तो कंपनियां दुनिया भर की है, बट एक मैं मोटा मोटी लेता हूं कि जो बीएसई के अंदर काम करता है वो सेंसेक्स है, और जो आपका निफ्टी है वो आपका एनएससी के अंदर काम करता है। ध्यान में रखिएगा, निफ्टी है आपका किस में काम करता है, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर काम करता है। अब निफ्टी के अंदर क्या होता है कि निफ्टी के अंदर आपकी 50 मोस्ट कंपनी इसमें काम करती है। क्या? 50 मोस्ट वैल्यूएबल कंपनी, ध्यान में रखिएगा, 50 मोस्ट कंपनी आपके अंदर निफ्टी में यहाँ पर काम करती है। कौन सी? आप बड़े बड़ी कंपनी, इंडिया की मोस्ट कंपनी, इंडिया की मैं मोस्ट कंपनी की बात यहाँ पर कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, इंडिया की आपकी मोस्ट 50 कंपनी यहाँ पर निफ्टी के अंदर काम करती है, ठीक है। अब आप हो यहाँ पर एक, मान लो आप इन्वेस्टर हो, आपको ये लग रहा है कि यार मैं यहाँ पर निफ्टी खरीदूं या यहाँ पर मैं 50 कंपनियां खरीदूं। आप बताइए, एक आप हैं या मैं हूं, यहाँ पर आप डायरेक्टली क्या बाई करना चाहते हैं? भाई आप अगर निफ्टी खरीदते हैं तो यहाँ पर आप डायरेक्ट 50 कंपनियां खरीद लेते हैं। ध्यान में रखिएगा, चूंकि निफ्टी के अंदर ये 50 कंपनी काम कर रही है, अगर आप यहाँ पर निफ्टी को बाई करते हैं तो आप डायरेक्ट इन 50 कंपनियों को बाई कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पर पार्टिकुलर किसी शेयर को बाई करते हैं, मतलब किसी शेयर को बाई करते हैं, ध्यान में रखिएगा जो निफ्टी के अंदर यहाँ पर 50 शेयर काम कर रहे होते हैं, अगर आप उसको शेयर को बाई करते हैं यहाँ पर, तो उसमें क्या होगा, आप जानते हैं कि बहुत से सारे शेयर हैं, जैसे आप रिलायंस ले लीजिए, ठीक है, रिलायंस ले लीजिए, आप HDFC bank ले लीजिए, HDFC आप यहाँ पर बैंक ले लीजिए, ठीक है, आप ICICI bank ले लीजिए, आप TCS ले लीजिए, ठीक है। इस तरह से 50 कंपनियां हैं इसके अंदर काम करती हैं। इस निफ्टी का क्या नियम होता है कि अगर उन 50 कंपनियों में से 6 महीने के अंदर अगर कोई कंपनी गलत परफॉर्मेंस करती है, मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस नहीं करती, तो निफ्टी क्या करती है, उस 50 में से उस कंपनी को, उस एक पार्टिकुलर कंपनी को क्या करती है, वहां से अपने उसमें से एग्जिट कर देती है और न्यू कंपनी जो अच्छा परफॉर्मेंस कर रही होती है वो सेंसेक्स से उठा लेती है, ठीक है। मेरी बात आप समझ गए, वो सेंसेक्स से उठा करके आप उसके अंदर रख लेते। तो मतलब कहने का उसका निफ्टी का जो 50 है, निफ्टी 50 आपने सुना होगा, इसका मतलब यही है कि वो 50 कंपनियों के अंदर निफ्टी जो है तो काम करती रहती है। मेरा मतलब ये कि अब आप बताइए कि आप यहाँ पर निफ्टी, आप सिर्फ डायरेक्ट निफ्टी में अगर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं, डायरेक्ट अपना पैसा लगाते हैं, तो आप 50 कंपनियों में पैसा लगा दिए। लेकिन अगर निफ्टी के शेयर में आप पैसा लगाते हैं, चूंकि बहुत से लोग यहाँ पर क्या करते हैं, शेयर में पैसा लगाते हैं, बोलते हैं सर मैं यहाँ पर शेयर बाई कर लूँ, मैं यहाँ पर रिलायंस बाई कर लूँ, HDFC by कर लूँ, TCS by कर लूँ, ITC by कर लूँ, विप्रो बाई कर लूँ, क्या बाई कर लूँ। आप खुद बताइए कि अगर यहाँ पर मान लीजिए, यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि खुद बताइए, अगर आपने किसी एक पार्टिकुलर कंपनी को बाई कर लिया, मेरी बात आप समझ रहे हैं, किसी भी पार्टिकुलर कंपनी को आप यहाँ पर अगर बाई करते हैं, मान लीजिए कि यहाँ पर आपने रिलायंस आपने बाई कर लिया, ठीक है, आपने यहाँ पर रिलायंस बाई कर लिया। अब रिलायंस में आप अगर बाई करते हैं तो रिलायंस का आप बताइए कितना महंगा शेयर है, अराउंड मान लीजिए 3000 का, ठीक है ना, 3000 के करीब का शेयर है। तो आप बताइए एक छोटा ट्रेडर बेचारा यहाँ पर क्या कर पाएगा, एक छोटा इन्वेस्टर क्या इस 3000 रुपये को यहाँ पर वो अफोर्ड कर सकता है, और करेगा भी तो कितने शेयर यहाँ पर खरीद पाएगा, सिर्फ एक शेयर यहाँ पर खरीद पाता है, वो एक शेयर खरीद पाता है ना।
और ये एक शेयर जरूरी तो नहीं है कि ना रिलायंस या कोई भी, मैं पार्टिकुलर रिलायंस की बात नहीं कर रहा हूँ क्योंकि रिलायंस बहुत अच्छा काम कर रही है, मैं किसी की भी एक बात कर रहा हूँ। जो आप पार्टिकुलर एक शेयर में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, जो आप पैसा लगाते हैं, तो जरूरी तो नहीं कि वो कंपनी अच्छा ही काम करे। आप यस बैंक का ले लीजिए उदाहरण, यस बैंक भी एक समय पर बहुत अच्छी कंपनियां हुआ करती थी ना, बैंक अच्छा था, आप देखिए क्रैश हो गया ना क्रैश। आप पीसी ज्वेलर के ले लीजिए, एक समय बहुत चमकी थी ज्वेलरी कंपनी के अंदर, आप देख लीजिए वो क्रैश होकर के नीचे आ गई। आप बताइए हमारी क्या गलती थी? एक जो हम एक इन्वेस्टर है, हमारी क्या गलती थी कि कंपनी नीचे आ गई? हमने तो उसमें कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा देख करके हमने इन्वेस्टमेंट किया था ना। और हमारा इतना वैल्यूएबल जो पैसा है वो जाकर के कहाँ पर आ गया? जो हमने यहाँ पर 500 रुपये का हमने यहाँ पर शेयर बाई किया था, ठीक है, एक शेयर हमने 500 रुपये का बाई किया था, वो आज के डेट में आकर के बताओ 10 रुपये में ट्रेड कर रहा है। कहाँ गया हमारा पैसे की वैल्यू? खत्म हो गई ना। इसलिए मैं आपको यहाँ पर किसी पार्टिकुलर शेयर में सजेस्ट नहीं करता हूं कि आपको लॉन्ग टाइम के लिए किसी पार्टिकुलर शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। आपने मेरी पूरी वीडियो देखा होगा, पूरी यूट्यूब की वीडियो देखा, मैं किसी में भी आपको नहीं बोलता आपको लॉन्ग टाइम के लिए पार्टिकुलर किसी शेयर में आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। मैं आपको क्या राय देता हूं, कभी भी अगर आप मेरे से पूछते हैं, मैं आपको दो ही तीन चीज़ यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहले क्या बताता हूँ मैं आपको, आपने शायद सुना भी होगा, मैं आपको बताता हूँ MON 100। देखिए मैं खुल के बोल रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर देखिए मैं प्रचार उचार नहीं करता हूँ किसी भी कंपनी को, मैं यहाँ पर यह नहीं बोल रहा हूँ कि मैं प्रचार कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो मैं आपको बताया था MON 100 के अंदर मैंने बताया था आपको यहाँ पर खरीदने के लिए, I think बहुत से लोग वहाँ पर 150 रुपये में भी खरीदे होंगे, ठीक है, बहुत से लोग वहाँ पर 150 रुपये में खरीदे होंगे, बहुत अच्छी बात है, उसको आप रखिए। आप यूं समझिए कि आपने सोना खरीदा है मेरे दोस्त, आपने ये सोना खरीदा हुआ है, गोल्ड खरीदा हुआ है, ये आने वाले दिनों में आपको छप्पड़ फाड़ प्रॉफिट दे सकता है। समझिएगा क्यों ये प्रॉफिट दे सकता है, क्योंकि आपने इसमें किसी एक कंपनी में आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, किसी एक कंपनी में आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, आपने यहां पर 100 कंपनियों में अपना पैसा डाल दिया। जो भी आपने यहां पर, चाहे आप 1000 रुपये आपने पैसा डाला, चाहे 2000 रुपये डाला, चाहे 3000 रुपये डाला, जो भी डाला, आपने टोटल अपने यहां पर 100 रुपये को आपने यहां पर डिवाइड कर दिया। इस तरह से आपका ये 100 रुपये की जो वैल्यू है ना, इस तरह से आपकी डिवाइड हो चुकी है आपकी वैल्यू, आप समझिए। अब आप बताइए कि जो आपकी यहाँ पर वैल्यू थी, मान लो 150 रुपये की वैल्यू, अब अगर मैं बोलता हूँ ये पार्टिकुलर कंपनी ने कुछ गलत भी किया, गलत किया ना, क्या होगा आप बताइए? ये पार्टिकुलर कंपनी मान लो गलत करती है तो ठीक है, निफ्टी क्या करेगी? अगर आप मैं पार्टिकुलर निफ्टी की बात करूं तो वो ये क्या करेगी, अगर इसने गलत किया निफ्टी क्या करेगी, इस कंपनी को उखाड़ करके साइड कर देगी। निफ्टी उस कंपनी को साइड कर देगी, बोला भैया तू जा, तू अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रही, मेरे लायक तो नहीं है, उस कंपनी को साइड कर देगी और उसकी जगह क्या करेगी, जो भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा होगा ना उस कंपनी को ही यहाँ पर इन कर लेगी। कहने का मतलब ये कि अगर आपने यहाँ पर 100 रुपये डाला हुआ है ना, आपका ये 100 रुपये ऐसा नहीं है कि नहीं आपका यहाँ पर खराब हो जाएगा, क्योंकि आपका ये जो 100 रुपये ये पूरी पूरी कंपनियों में आपका यहाँ पर इन्वेस्टमेंट हो रहा है। यहीं पर अगर आपने इस कंपनी में, पार्टिकुलर कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया होता जो कि यहाँ पर खराब प्रदर्शन कर रही थी, तो क्या होता, आपके कैपिटल यहाँ पर 50% हो गए होते, या तो आपके कैपिटल यहाँ पर पूरा 70% पास आउट हो जाते। मत करिए कभी भी जिंदगी में, कभी भी एक कंपनी के ऊपर, इस इंडिया के किसी भी एक कंपनी के ऊपर भरोसा मत करिएगा, क्योंकि न्यूज होता है, न्यूज के अंदर पता नहीं क्या क्राइम हो जाए, क्या करप्शन हो जाए, क्या हो जाए, भगवान जाने।
तो हमने क्या गलती की है? हम एक छोटे ट्रेडर हैं, हमारे पास थोड़ा थोड़ा पैसा होता है, हम खेती करते हैं, कमाई करते हैं, किसी कंपनी में जॉब करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, तब जाकर के हमको सैलरी मिलती है और उस सैलरी से हम यहाँ पर ला करके share market के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं। और जा करके अगर मान लीजिए कंपनी भाग गई, हम क्या करेंगे? हमारी क्या गलती थी? नहीं थी ना। तो आपको बचाव करना है, अपने आप को आप बचाव यहाँ पर करिए। और सबसे बड़ी बात है कि बचाव करेंगे तो आप ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप प्रॉफिट में नहीं रहेंगे। करना क्या है, देखिए यहाँ पर मैंने आपको ये बताया था, MON 100 के बारे में बताया था, शायद बहुत से लोग जानते भी हैं, बहुत से लोग नहीं जानते तो आप सुन लेना। मैंने आपको MON 100 के बारे में बताया था, यहाँ पर बताया था, और शायद आप लोगों ने खरीदा है, बहुत बढ़िया बात है। मैं तो बोलता हूँ वो जितना भी गिरता है ना, आप बिल्कुल अपने पोर्टफोलियो में रखिए, बाई करते जाइए। तो यहाँ पर मैं निफ्टी में कैसे आप डायरेक्टली, ये तो मैं आपको बता दिया पुरानी चीज़, तो निफ्टी में यहाँ पर डायरेक्टली आपको यहाँ पर कैसे इन्वेस्टमेंट करना है वो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। ठीक है, देखिए आपने निफ्टी ETF का नाम सुना होगा, निफ्टी ETF का नाम आपने सुना है। देखिए मैं उनके लिए बता रहा हूं जो बेचारे के पास पैसा कम होता है और वो share market के अंदर आ करके और उस पैसे को क्या करते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। आपके पास मान लीजिए कि मैं बोलता हूं महीने के आप में 500 रुपये यहाँ पर बचे हुए हैं, ठीक है, आपके पास यहाँ पर 500 रुपये महीने के बच गए, 500 बच गए ना। आपका जिस दिन भी मन करता है, आपका जिस दिन मन करता है, आप अगर किसी म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करते हो ना, आपकी उसकी एक दिन की फिक्स वैलिडिटी होती है। म्यूचुअल फंड में क्या होता है, आपके यहाँ पर कुछ चार्जेस काटे जाते हैं, चाहे आप डायरेक्ट प्लान लो, चाहे आप ग्रोथ प्लान लो, चाहे आप रेगुलर प्लान लो, जो भी आप लेते हो उसके यहाँ पर, चूंकि यहाँ पर क्या होता है, फंड मैनेजर होता है ना, अरे फंड मैनेजर होता है ना भाई, जो आपके म्यूचुअल फंड को संभालता है उसमें फंड मैनेजर होता है, और वो फंड मैनेजर इसीलिए होता है क्योंकि आपको भाई उसको कमीशन देना है, कमीशन आप देते हो ना तभी तो वो आपका काम करता है। बट यहाँ पर जो आप निफ्टी में काम करोगे, आप डायरेक्ट खुद के फंड मैनेजर हो, आपके खुद के फंड मैनेजर हो, आप यहाँ पर डिसाइड कर रहे हो कि मैं यहाँ पर निफ्टी 50 के 50 कंपनियों में मैं खुद इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, और आप खुद के राजा हो। मेरी बात समझ रहे हो? मेरी बात आप समझ रहे हैं? प्लीज जो मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, आप खुद के राजा हो, तो उस राजा बनने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? उस राजा बनने के लिए आपको यहाँ पर छोटा सा चीज़ करना है। जो पर्सनल न्यू ट्रेडर हैं उनको यहाँ पर एक डीमेट अकाउंट खोलना पड़ेगा इस share market के अंदर, ठीक है, डीमेट अकाउंट खोलना पड़ेगा। जिसके पास डीमेट अकाउंट है कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया है, आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करिए। आप डीमेट अकाउंट खोलिए, ठीक है। डीमेट अकाउंट खोलने के बाद आपको क्या करना है, अपने वहां पर जाना, जो डीमेट अकाउंट आप खोलते हैं वहां पर आपको क्या करना है, सर्च करना है। क्या सर्च करना है, यहां पर आपको सर्च करना है निफ्टी बीज करके, ध्यान में रखिएगा निफ्टी बीज। क्या दोबारा यहां पर मैं लिख के आपको यहां पर बताना चाहता हूं आपको क्या लिखना है, यहां पर सर्च करना है निफ्टी, निफ्टी लिखिएगा वहां पर और लिखिएगा BEES, Nifty बीज लिखिएगा। जैसे आप निफ्टी बीज लिखेंगे तो वहां पर निफ्टी बीज का शेयर ओपन हो जाएगा, NSE BSE दोनों में ओपन हो जाएगा। ओके, अब ये निफ्टी बीज क्या है, सबसे बड़ी बात है ये निफ्टी बीज है क्या। देखिए निफ्टी बीज एक निफ्टी का 100 मल्टीपल है, मतलब निफ्टी अगर मान लीजिए कि यहाँ पर आपका 22,000 में आपका यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। अब अगर आप एक निफ्टी का शेयर बाई करेंगे तो आपको यहाँ पर बहुत पैसा लगने वाला है ना। और आप डायरेक्ट इंडेक्स को आप बाई कर भी नहीं सकते हो फ्यूचर के अलावा।
समझिएगा, आप डायरेक्ट इंडेक्स को बाई कर भी नहीं सकते हो फ्यूचर के अलावा। आप फ्यूचर में ही काम कर सकते हो इंडेक्स में। आप डायरेक्ट किसी भी इंडेक्स को ना आप निफ्टी को बाई कर सकते हो, ना आप बैंक निफ्टी को बाई कर सकते हो, किसी को नहीं कर सकते। आप फ्यूचर को बाई कर सकते हो। तो मेरे दोस्त, आपको फ्यूचर को बाई करने के लिए आपको बहुत पैसा लगता है और फ्यूचर को आप सिर्फ 3 महीने के कॉन्ट्रैक्ट के लिए ही बाई कर सकते हो, उसके बाद वो भी एक्सपायर होता है। समझ रहे हैं? तो आपको इसको क्या करना है, निफ्टी को डायरेक्ट खरीदने के लिए आपको क्या करना है, निफ्टी बीज को सर्च करना है। Nifty bees को आप सर्च करेंगे, जब आप निफ्टी बीज को सर्च करेंगे तो वहां पर आएगा जो उसका करंट रेट चल रहा है अभी 245 के अराउंड में चल रहा है, ठीक है, 245 के अराउंड में चल रहा है। आपको क्या करना है, आपको डायरेक्ट इसको आपको यहां पर बाई करना है, डायरेक्ट आपको यहां पर बाई कर लेना है। अब आप 245 बोलेंगे, बोला सर 245, यस, आपको सिर्फ 245 रुपए में आपको यहां पर 50 कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करने का आपको बिल्कुल सुनहरा ऑफर है यहां पर। समझिए मेरी बात, 245 रुपए में आप सीधे सीधे 50 इंडिया की 50 मोस्ट कंपनियों में आपने इन्वेस्टमेंट कर दिया। आपको कुछ नहीं करना है, सीधे आपने निफ्टी बीज का शेयर आपको बाई करना है। और जैसे ही आप यहां पर निफ्टी बीज का शेयर बाई करते हैं, इसका मतलब आपने निफ्टी के 50 शेयरों में आपने पैसा लगा दिया। अब आप बोलेंगे, बोले सर अभी आपने बताया कि निफ्टी क्या करती है कि वो 50 शेयर को बाहर करती रहती है, एक शेयर को करने दो ना। अरे आपने इस महीने किया, आपने जो इस महीने काम किया था, मान लो आपने यहाँ पर 2000 रुपये लगाया था, 2000 रुपये में लगा करके आपने 50 शेयर को बाय किया, निफ्टी के 50 कंपनियों में डाल दिया। आपको शेयर से मतलब यहाँ पर नहीं है मेरे दोस्त, यहाँ पर आपको शेयर से मतलब है ही नहीं, आपको सीधे सीधे मतलब है निफ्टी से। निफ्टी जिस तरह से परफॉर्मेंस करेगी आपका शेयर उसी तरह से परफॉर्मेंस करेगा। आप बोलेंगे, बोला सर ऐसा है, बिल्कुल है। निफ्टी जिस तरह से परफॉर्मेंस करेगी आपका निफ्टी 245 रुपये उसी तरह से परफॉर्मेंस करेगा। यहां पर मैं आपको यह बताना चाह रहा हूं, मेरी बात आप समझ रहे हैं? अरे समझ रहे हैं मेरी बात कि नहीं समझ रहे हैं? मैं अब दोबारा बताऊं यहाँ पर। भाई देखो, आप कोई एक शेयर बाई करते हो, वो अप जाता है, डाउन जाता है, वो क्या क्रैश हो जाएगा, फलाना हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं, ना ही ये आपका क्रैश होगा, ना ही कुछ होगा। क्योंकि अगर इंडिया की मार्केट क्रैश होगी तो आप समझ रहे हो इंडिया की इकोनॉमी क्रैश होगी, इंडिया की ग्रोथ क्रैश होगी, और बड़े बड़े जो अरबपति खरबपति यहाँ पर बैठे होते हैं ना, वो कभी भी इस मार्केट को गिरने नहीं देंगे। समझना आप। बस समस्या यही है कि जब कोई बहुत बड़ा केस हो जाता है, जब बहुत बड़ा कांड हो जाता है ना, तब आपका जैसे कोरोना टाइम में ले लो, तो वो मार्केट आपकी क्या हुई थी, वहाँ पर मार्केट गिरी थी। अब आप ये बताइए कि मार्केट गिरी तो थी, मैं आपको चार्ट दिखाऊंगा इसका निफ्टी बीज का। मार्केट गिरी तो थी, मान लो यहाँ पर निफ्टी आपकी, यहाँ पर निफ्टी बीज यहाँ पर 100 रुपये में यहाँ पर काम कर रही थी, अगर ये यहाँ पर आ गई 70 रुपये में, ठीक है, 70 रुपये में आ गई, इसका मतलब क्या हुआ, आपने देखा होगा कि 70 रुपये आने के बाद वो कितना तेजी से ऊपर गई है। और आज के डेट में आपका ये 70 रुपये वाला जो यहाँ पर भी पैसा बाई किया होता ना निफ्टी बीज, वो आपका आज के रेट में आपको 245 रुपये होता। कहने का मतलब क्या है, आप हर दिन यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, हर दिन आप हर मंथ यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आप हर मंथ यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आप हर घंटे हर एक घंटे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, आप हर एक मिनट यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आपको यहाँ पर कोई भी किसी तरह की आपको यहाँ पर रोक टोक नहीं है कि नहीं आपने किसी डेट को ही इन्वेस्टमेंट करना है, आपने किसी पार्टिकुलर दिन को ही इन्वेस्टमेंट करना है, आपने किसी पार्टिकुलर दिन में ही आप पैसा निकाल सकते हो, आप किसी पार्टिकुलर दिन में ही आप यहाँ पर पैसा विड्रॉल कर सकते हो। ऐसा कोई भी यहाँ पर आपका नियम नहीं है। आप चाहें हर दिन जब भी आपका मर्जी हो, आपके पास यहाँ पर क्या बताएं, केक काटने के लिए आपके पास यहाँ पर 500 रुपये आपके पास बचे हुए हैं, आप जाइए अपने डीमैट अकाउंट में ये 500 RS जमा करिए और जा करके आप निफ्टी बीच के आप यहाँ पर 500 के 2 शेयर आप यहाँ पर उठा लीजिए, खत्म। आपके 2 शेयर आ जाएंगे ना भाई, आप यहाँ पर उठा करके बाई करके छोड़ दीजिए, हो गया। आप जो यहाँ पर शेयर बाई करेंगे आपको वो शेयर आपके डीमैट अकाउंट में आपका पड़ा रहेगा। आप चाहें, आपने आज बाई किया है उसको चाहें तो आप कल बेच सकते हैं, उसको चाहें तो आप परसों बेच सकते हैं, उसको चाहें तो आप 10 दिन बाद बेच सकते हैं, उसको चाहें तो आप 1 साल बाद बेच सकते हैं, उसको चाहें तो आप 10 साल बाद बेच सकते हैं, उसको चाहें तो आप 30 साल बाद बेच सकते हैं, वो मर्जी आपकी। क्लियर है मेरी बात? अब यहाँ पर चूंकि इन्वेस्टमेंट के बारे में मैंने आपको बता दिया कि आप किस तरह से इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कर सकते हो। डेली चाहो डेली खरीदो, हर दिन चाहो मतलब हर घंटे चाहो हर घंटे खरीदो, हर मिनट चाहो हर मिनट खरीदो। चूंकि ये आपका जो फंड है ये सेम इंडिया मार्केट के अंदर सेम जिस तरह से आपका निफ्टी चलता रहता है, जिस तरह से आपका बैंक निफ्टी चलता है, जिस तरह से आपका रिलायंस चलता है, जिस तरह से आपका TCS चलता है, जिस तरह से आपका IT जो भी शेयर चलता है उसी तरह से ट्रेड करता है। हर एक सेकंड इसमें लिक्विडिटी इतनी भर भर के पड़ी, आपको यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगी, ना ही खरीदने में ना ही बेचने में। आप जितने टाइम मर्जी उतने टाइम आप यहाँ पर आर्डर प्लेस करिए, आपके तुरंत आपके डीमैट अकाउंट में शेयर आ जाएंगे। समझ रहे हैं मेरी बात? आप समझ रहे हो जो मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ? लिक्विडिटी मतलब आपको यहाँ पर हर एक मिनट यहाँ पर आपको यहाँ पर बायर और सेलर हर एक सेकंड मिलते रहते हैं। आपको यहाँ पर ऐसा नहीं है कि नहीं आपको बायर सेलर नहीं मिलते तो आपको आज मैं खरीदा हूँ तो मैं यहाँ पर कल बेच पाऊंगा, या मैं कल खरीदा हूँ तो परसों बेच पाऊंगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना आप। ये एक शेयर है और आप यहाँ पर हर एक सेकंड में ट्रेड कर सकते हैं। मैं बोलता हूँ देखो, एक न्यू ट्रेडर है, दूसरी एक बात बताता हूँ, जो न्यू ट्रेडर है वो बोलता है मैं share market को सर कैसे सीखूं। अरे कभी आप इसमें आजमा के देखना, आप सीधे ना आपको बहुत बड़े बड़े शेयर में यहाँ पर पैसा नहीं लगाना। मान लो आपके पास बहुत बड़ा पैसा नहीं, मान लो यहाँ पर आपके पास 20,000 रुपये हैं, ठीक है, आपके पास यहाँ पर 20,000 रुपये, आप चाहते हैं कि मैं share market के अंदर काम करूँ, ठीक है, इंट्राडे काम करूँ। लो और बताओ, आपको लगता है मैं इंट्राडे काम करूँ, ठीक है, आप यहाँ पर कालपुट में काम करते हैं, आपका नुकसान होता है। आप कभी अंदाजे हो कि भाई मुझे ना ही महंगा शेयर चाहिए ना ही मुझे सस्ता शेयर चाहिए और बढ़िया रॉयल शेयर चाहिए, आपको लगता है आप यहाँ पर निफ्टी बीच का शेयर बाई करो ना भाई। आप यहाँ पर इंट्राडे करो या डिलीवरी करो या आप जो मर्जी करो, कोई दिक्कत नहीं, करो। आप इंटरडे में जाकर शेयर खरीद लो, इसके शेयर खरीद करके आप इसको बाई सेल करो, कोई दिक्कत नहीं। आपको शाम को लगता है 3:30 बजे मैं सेल करूंगा, आप शाम 3:30 बजे सेल करिए। आपको लगता है मैं यहाँ पर 9:20 में यहाँ पर मैं इस शेयर को बाई करूंगा और इसके बाद मैं सेल कर दूंगा, आप करो ना, दिक्कत क्या है। अगर नहीं होता, आपको लग रहा है कि नहीं मेरा आज प्रॉफिट नहीं हुआ है, आज मुझे 1 रुपये का नुकसान हो गया, आप उसको होल्ड कर दो, होल्ड करके आप दूसरे दिन एग्जिट करो, तीसरे दिन एग्जिट करो, जब आपका पैसा मिले तब एग्जिट करो, दिक्कत कहाँ है।
ऐसे लिक्विडिटी कहाँ मिलेगी आप बताओ? ऐसा सिस्टम आपको कहाँ मिलेगा? क्या आप म्यूचुअल फंड में ऐसा चीज़ कर सकते हो? बताओ, नहीं कर सकते हो ना। क्या आप किसी SIP में ऐसा कर सकते हो? नहीं कर सकते हो ना भाई। म्यूचुअल फंड में आप करते हो तो वो NAV में होता है, जो आपको वहां पर वो दिखाता है और वो दिन भर का आपका टोटल वैल्यू दिखाता है कि मतलब आज वो किस तरह से यहाँ पर ट्रेड किया है, वो आपको शाम को वहाँ पर वैल्यू दिखाता है। लेकिन ये तो वैल्यू हर एक सेकंड में अपडेट कर रहा है। जिस तरह से आपका कॉल पुट का वैल्यू अपडेट होता है, जिस तरह से आपके ऑप्शन के प्राइस अप डाउन करते रहते हैं, इसी तरह से आपका ये निफ्टी बीज का प्राइस अप डाउन करता रहता है। आप जो मर्जी करो, इतनी फ्लेक्सिबिलिटी आपको किसी चीज़ में नहीं मिलेगी मेरे दोस्त। आप समझो, आप लोगों को ना यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए कई तरह की चीज़ें लॉलीपॉप दिया जाता है, कई तरह का आपको कॉल पुट बताया जाता है, लेकिन मुझे समझ में नहीं आता यार कि कम से कम इन्वेस्टमेंट करने के लिए गरीब आदमी को तो बताओ कि अगर उसके पास पैसा है उसको कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है, कहाँ पर उसको पैसा यहाँ पर सेव करना चाहिए, मतलब उसको कुछ यहाँ पर सिस्टम ही नहीं बताया जाता। मैं चाहता हूँ जो इसका नाम है उसका नाम है निफ्टी बीज करके। आप निफ्टी बीज जब वहाँ पर जाएंगे, बीज करके जब वहाँ पर सर्च करें, मैं आपको दिखा दूंगा। निफ्टी बीज सर्च करें, उसका जो करंट रेट चल रहा है अभी 245 रुपये का चल रहा है, ठीक है। आप हर दिन ट्रेड कर सकते हैं बिल्कुल एक्सचेंज। इसका नाम एक्चुअली है ETF का नाम। अब आप बहुत से लोग बोले सर ETF का नाम क्या होता है? इसका होता है exchange traded fund, EXCHANG, exchange traded मतलब ट्रेडेड फंड, मतलब ये आपका एक्सचेंज के अंदर ट्रेड होता है। समझ रहे हो? ETF का मतलब होता है एक्सचेंज। एक्सचेंज क्या होता है? अरे एक्सचेंज आपका यही है बेंचमार्क, जो आपका NSE, BSE, Nifty, fin Nifty, ये सारी चीज़ें वो ये मतलब ये एक्सचेंज के अंदर ही ट्रेड हो रहे हैं, ठीक है। उसको हम बोलते हैं एक्सचेंज के अंदर जो भी सिस्टम ट्रेड होता है उसको हम ETF के नाम से जानते हैं, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड। आप समझिए ETF में अब आपको यहाँ पर कोई मतलब आपको घूमने की जरूरत नहीं। बोला सर ETF कौन सी बला है, ETF कौन सी बला है? ETF यही बला है जो भी आपका सिस्टम, जो भी शेयर आपको एक्सचेंज के अंदर मतलब इंडियन share market के अंदर जो ट्रेड होते हैं, कंटिन्यू ट्रेडिंग होते हैं, उसको हम ETF के नाम से जानते हैं। सिंपल सिंपल बात समझिए। अब ETF कितने तरह के होते हैं? ETF कई तरह के होते हैं मेरे दोस्त। आप ये मत समझना कि नहीं नहीं सिर्फ निफ्टी का ही, निफ्टी बीज ही, निफ्टी का ही ETF होता है। नहीं, अपनी हर एक कंपनियों ने ETF खोल के रखा हुआ है। आप जाएंगे IT में भी आपको ETF मिल जाएगा, IT company का आपका ETF मिल जाएगा, आपको बैंक बीज मिल जाएगा। हाँ मैं आपको ये बता रहा था, आपने यहाँ पर तो निफ्टी का देख लिया, अब यहाँ पर अगर आप जाएंगे ना तो बैंक बीज, मतलब आपको बैंक बीज भी मिल जाएगा। यहाँ पर बैंक बीज अब जब आप सर्च करेंगे ना आपको बैंक बीज मिल जाएगा। बैंक का कर लो आप भाई, बैंकिंग सेक्टर में आप इंटरेस्टेड हो, आप बैंक बीज को खरीद लो कि हाँ ठीक है यार मुझे बैंक अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, मैं बैंक बीज खरीद लेता हूँ, बैंक बीज खरीदो। आपको IT index, IT sector आपको ज़्यादा अच्छा लगता है, आप IT बीज खरीद लो। आपका गोल्ड सेक्टर अच्छा लगता है, आप गोल्ड बीज खरीद लो। आपको सिल्वर का अच्छा लगता है, आप सिल्वर बीज खरीदो। जो मर्जी आप खरीदो, आपका हर एक ETF इसमें ट्रेड करता है, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। प्लीज़ प्लीज़ मेरे न्यू बंदों से बोलना चाहता हूँ जितने लोग इस मार्केट के अंदर आ रहे हैं और ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं पर्सनली, प्लीज़ आप ऑप्शन ट्रेडिंग करिए, आप ऑप्शन ट्रेडिंग सीखिए, मैं उसके खिलाफ नहीं हूँ क्योंकि मैं खुद एक ऑप्शन ट्रेडर हूँ, ठीक है, मैं ये नहीं बोलता। बट आपका यहाँ पर फर्ज ये होना चाहिए कि अगर आपके पास यहाँ पर 10,000 रुपये हैं तो 10,000 रुपये में से आप कोशिश करिए कि 5,000 रुपये का आप यहाँ पर क्या करिए, यहाँ पर आप 5,000 रुपये प्लीज़ आप निफ्टी बीज में डाल दीजिए, बैंक बीज में डाल दीजिए, MON 100 में डाल दीजिए, जहाँ पर आपकी मर्जी हो वहाँ पर डाल दीजिए। अब 5,000 जो आपका बचा ना, उस 5,000 से यहाँ पर आप ट्रेड करिए, कोई दिक्कत नहीं। अब अगर आप ये पैसा नुकसान भी कर जाएंगे ना तो आपके पास ये है कि आपके पास ये पैसा बचा हुआ है। आप यकीन करिए अगर इस पैसे को आप हर महीने इसी तरह से छोड़ते जाएंगे ना तो जितना भी आपने नुकसान किया है, जितना आप नुकसान करोगे 2 साल में 3 साल में ना, वो आपका अगर आपने इसको छोड़ दिया ना, आपका ये टोटल आपका लॉस रिकवरी कर देगा, टोटल आपका लॉस यहाँ पर रिकवरी कर देगा, जितना आपने 1 लाख 2 लाख 3 लाख 4 लाख जो आपने नुकसान किया हुआ है। मत सोचो कि नहीं मेरा नुकसान कभी कवर नहीं होगा, लेकिन प्लीज़ ये चीज़ आप करो, अपने पैसे को आज से डालना शुरू कर दो। आपने इसमें आप ऑप्शन ट्रेडिंग करो, कोई दिक्कत नहीं, बट छोटे कैपिटल से करो, ठीक है। लेकिन मेन पैसा आपका यहाँ पर इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। आप यकीन करिए आपका 10 लाख 20 लाख जो भी नुकसान हुआ होगा ना, पूरा का पूरा पैसा आपका ये ETF cover करके दे देगा। क्योंकि निफ्टी बढ़ेगा तो आपका पैसा बढ़ेगा, निफ्टी गिरेगा तो आपका पैसा घटेगा। लेकिन आप क्या समझते हैं कि कभी निफ्टी ऐसा करेगी? मैं तो बोलता हूं कि जब गिरे, जब भी कोई शेयर आपका ETF गिरे, जब भी आपकी निफ्टी गिरे ना, आपको वहां पर खरीदना चाहिए। जब भी आपको MON 100 गिरे ना, आपको वहां पर खरीदना चाहिए। आप हर एक महीने तैयार रहिए कि ठीक है यार, यहाँ पर निफ्टी गिरे और मैं खरीदूं, निफ्टी बढ़े या मैं खरीदूं, कोई दिक्कत नहीं। आप हर एक महीने खरीद सकते हैं, जिसको हम ये बोलते हैं कि आप सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान की तरफ भी आप इसको ले सकते हैं। आप एक डेट फिक्स करिए, जब आप मार्केट मान लीजिए आपका 3% यहाँ पर डाउन रहे, ठीक है, जब आपका 3% मान लीजिए डाउन रहे मार्केट, आप पैसा डालिए ना वहाँ पर, 20% आप पैसा लगाइए, कोई क्या दिक्कत है। अभी आपने देखा होगा कि निफ्टी आपकी 22,800 के अराउंड तक गई थी ना, वहाँ से आपकी जो निफ्टी है वहाँ पर कितने परसेंट आपकी निफ्टी यहाँ पर गिर चुकी है, आप खुद बताइए। अभी लगभग लगभग ये 22,000 के करीब ट्रेड कर रही ना, ऐसे कर रही ना 22,000 या ऐसे कुछ कर रही है, ठीक है, हाँ 22,150 के अराउंड गिरी है ना ऊपर से, लगभग लगभग 1000 पॉइंट तो गिरा है ना। आपको यहाँ पर क्या काम बनता है? आपका यहाँ पर काम बनता है कि आपको लगभग 20,000 रुपये आपके पास अगर बैलेंस है तो आपको किसमें, निफ्टी बीज में आपको डालना चाहिए। क्योंकि निफ्टी तो जानी है, निफ्टी 30,000 जानी है, निफ्टी 40,000 जानी है, निफ्टी 50,000 जानी है, नहीं एक न एक दिन जाना है, आप यूं कहिए जाना है। तो आपका ये पैसा जो आपने यहाँ पर डाला है, ये भी पैसा आपका जाना है ऊपर, ये समझ के रखिएगा, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका, मैंने ये बता दिया। अब चलो मैं चार्ट के माध्यम से आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि चार्ट के माध्यम से यहाँ पर हम कैसे देखेंगे चार्ट क्या बोलता है। निफ्टी बीज करके ही आप सर्च करना, निफ्टी बीज जैसे आप सर्च करोगे ना आपका आ जाएगा। अब आप बताओ कि आपको इंटरडे ट्रेड करना है ना, इंटरडे ट्रेड करना है, अरे भैया आप यहाँ पर बाई करो ना, आप यहाँ पर बाई कर लो। आपको लगता है आपके पास यहाँ पर मान लो 10,000 से 10,000 रुपये है, 10,000 रुपये है ना, आप 10,000 रुपये में इसको यहाँ पर बाई कर लो। आपको लगता है कि इससे ब्रेकआउट में यहाँ पर मुझे बाई करना चाहिए, आपको यहाँ पर रेट देखो क्या रेट चल रहा था, मान लो यहाँ पर 242 रुपये रेट चल रहा था, ठीक है। आपने 242 रुपये में 10,000 का रेट यहाँ पर सेल बाई किया और जैसे ये ऊपर गए, यहाँ पर ऊपर गए, आप यहाँ पर एग्जिट कर जाओ, दिक्कत कहाँ? अरे भैया इससे अच्छा चीज़ तो कहीं मिलेगा नहीं। आप चाहे इंट्राडे करो, चाहे डिलीवरी करो, चाहे जन्म जन्मांतर तक रखो, ये तो ऐसा चीज़ है। क्लियर हो रहा है मेरी बात? अब इसमें बोलेंगे सर क्या हम पुट बाई कर, अरे भैया पुट नहीं बाई कर सकते हो, इसको सेल कर सकते हो। <coughs> जिस तरह से आप क्या करते हो, किसी भी आप शेयर को सेल करते हो ना, जिसके पास ज़्यादा पैसा रहता है वो सेल करता है। तो जैसे मान लो यहाँ पर नीचे है, अब आपको यहाँ पर सेल नहीं करना है। जैसे मान लो कि यहाँ पर ये नीचे आया था ना, यहाँ पर ये नीचे आया था, इस जगह आया था, आपने जब ये नीचे आता है ना, आप यहाँ पर एक शेयर बाई कर लो, उठा लो, बाई कर लो एक दो शेयर, कोई बात नहीं, नीचे आने दो। आप इस दिन इंट्राडे मत करो, आप इस शेयर को यहाँ पर बाई कर लो, बाई करके अपने पोर्टफोलियो में रख लो, कोई बात नहीं यार। तू यहाँ से ना 250 रुपये से तू यहाँ पर आया 246 रुपये में, मैं चल एक रुपये एक शेयर बाई कर लेता हूँ, करो भाई रख लो। क्योंकि भाई यहाँ पर आप शेयर को सेल करोगे तो सेल को सेल करने में आपको मार्जिन ज़्यादा लगता है, वो ऑब्वियस बात है, आप भी जानते हो। तो आपको यहाँ पर सेल नहीं करना है। आप जब भी ऊपर जाता है तब आप बाई करो, जब ये नीचे गिरता है 2 रुपये नीचे गिरता है, आप यहाँ पर अपने बाई करके पोर्टफोलियो में रखते जाओ, दिक्कत कहाँ आ रही। इस तरह से आपको share market के अंदर काम करना है। अगर इस तरह से आप यहाँ पर काम करेंगे आप पक्का पैसा बनाएंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि share market में पैसा नहीं है कमाने का। इसका भी हैजिंग का सिस्टम है, हैजिंग की मैं वीडियो कोई और बना दूंगा। इसका इतना तगड़ा हैजिंग का सिस्टम है, आप चाहें तो मंथली प्लान इसमें कर सकते हैं, मंथली आप इसमें से रिटर्न कमा सकते हैं मेरे दोस्त, लेकिन उसके लिए थोड़ा पैसा ज़्यादा चाहिए होता है, ठीक है। अगर आप Nifty Bees में ट्रेड करते हो, फिर आप Nifty Bees के अगेंस्ट में आप मार्जिन को प्लेस करके आप यहाँ पर फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेड करते हो, तो उसके साथ साथ आप क्या करते हैं, आप यहाँ पर मंथली इनकम बना सकते हो। ये चीज़ें आपको कोई बताते नहीं, बस कालपुट में घुसेड़ के रखा है, कालपुट बाई करो, कालपुट बाई करो, कालपुट बाई करो, मतलब आपको ना आपके पैसे का पूरा पूरा पीछा पड़ा हुआ है आप लोगों के। ये सिस्टम नहीं बताता कि जिसके पास ज़्यादा बेचारे के पास पैसा है तो क्या करना चाहिए, करो। अब देखो यहाँ पर कहाँ पर ये रेट चल रहा था, आप देखो जब ये टॉप में था Nifty Bees आपके यहाँ पर टॉप में था ना, अब जो टॉप में था ये मान लो 252 रुपये का चल रहा था। अब 252 रुपये से आपके यहाँ पर आया ना नीचे, अभी करंट रेट आपका 245 रुपये चल रहा है। आप यहाँ पर बताइए कुछ ना कुछ आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ से कितने परसेंट नीचे गिरा हुआ देख लीजिए, लगभग 7 रुपये नीचे गिरे। अब 7 रुपये का अगर आप परसेंटेज वाइज जोड़ते हैं तभी तो हो जाएगा 2% करीब, जो भी है 2-3%। आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत पैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, करना चाहिए ना, बिल्कुल करिए, प्लीज करिए। आप मार्केट के अंदर सिर्फ कॉल पुट के चक्कर में मत पड़िए, आप अपने पैसे को थोड़ा थोड़ा यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी करते जाइए, जिससे आप यहाँ पर अपने भविष्य को बचा सकें। अब इसका आप डेली टाइम फ्रेम देखिए, डेली टाइम फ्रेम मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। चलिए डेली टाइम फ्रेम में आप उठा लीजिए, ये लीजिए। अब बताओ यार कहाँ से आपको नुकसान होगा। देखो डेली टाइम फ्रेम में आप यहाँ पर उठाओ, कहाँ पर एक समय जो इसका रेट चल रहा था 2000, यहाँ की मैं बात करूँ, यहाँ पर इस समय 2020 में इसका रेट कितना चल रहा था, सिर्फ 88 रुपये चल रहा था।
चल रहा था ना 2020 में, कितनी बार गिरा, कितनी बार आपको यहाँ पर नुकसान देगा, मुझे सिर्फ ये बताओ। बहुत से लोग बोलते हैं, बोला सर नुकसान में, अरे कितनी बार नुकसान आपको देगा भाई, कितना रुपए नुकसान देगा? आप अगर 2020 में किसी शेयर में आप बाई कर रखे होते हो, 4 साल के अंदर लगभग लगभग आपका ये कैपिटल 3 गुना करने वाला है, 3 गुना करने वाला है कि नहीं? ये होता है पावर ऑफ share market. आप लोगों को ये चीज़ बताते नहीं, कोई नहीं बताता। स्टॉक में घुसेड़े जाते हैं, अरे यस बैंक बाई कर लो, अरे पीसी ज्वेलर बाई कर लो, अरे IT के ये शेयर बाई कर लो, ऐसा हो जाएगा। क्यों बाई कर ले भाई? अरे आप राजा बनो ना यार, आप अपने 50 कंपनियों के राजा बनो। आप यहाँ पर इनको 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 इन्वेस्टमेंट करो जहाँ पर आपको दाग ना लगे, जहाँ पर आपके पैसे को दाग लगने से पहले इस इंडिया की इकोनॉमी यहाँ पर गिरनी चाहिए, तब जाकर के आपके पैसे के दाग लगे, तब जाकर के हिम्मत होनी चाहिए आपके पैसे के यहाँ पर नुकसान करने के लिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि साला कोई एक मतलब मोर खा करके किसी कंपनी को गिरा दे और आपका बेचारा सेव किया हुआ कैपिटल, आपका यहाँ पर मेहनत की गाढ़ी कमाई हुई पूंजी आपको यहाँ पर नुकसान हो जाए। क्या मतलब? कभी नहीं करना ऐसा, समझ रहे? तो I hope आप लोगों ने समझा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में कमेंट जरूर करिएगा। और मैं